हमको लगता है कि आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी का जो चरवाहा विद्यालय है और चरवाहा विद्यालय से ये जातीय गणना का पूरा रिपोर्ट तैयार हुआ है।
हम्म। अच्छा।
अब बुझ लीजिए कि क्या हुआ है।
दिक्कत कहाँ है आपकी?
Live Bihar के माध्यम से मैं आज भी दावे के साथ कर सकता हूं कि चारा घोटाला से बड़ा घोटाला ये है जातीय गणना घोटाला।
हम्म। अच्छा,
चारा घोटाला से बड़ा जातीय गणना घोटाला
ये किसने किया है? नीतीश कुमार पे आप आरोप लगा रहे हैं, मुख्यमंत्री कौन है?
तेजस्वी प्रसाद यादव ने किया। तेजस्वी प्रसाद यादव, देखिए यहां मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से एक सुपर मुख्यमंत्री है।
अच्छा,
सुपर मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री को रिमोट कंट्रोल करते हैं।
हम्म। उपेंद्र कुशवाहा जी मुख्यमंत्री के उम्मीदवार थे, लेकिन अब 8% सोच रहे थे, 4% पे आ गए। इनसे ज़्यादा तो पासवान समुदाय, दुसाध समाज और रविदास समाज है। तो अब लगता है कि सीएम का जो सपना था शायद टूट गया, इसलिए अब RLJD के अंदर थोड़ा खलबली है।
आज जनता दल यू में बहुत कुशवाहा समाज के नेता लोग बैठे हुए हैं।
हम्म, हम्म।
नैतिकता है तो इस तरह की प्रक्रिया हो रही है। अगर उन लोगों को थोड़ा भी नैतिकता है, जनता दल और राजद के नेताओं में जो कुशवाहा समाज के हैं, मैं दावे के साथ कहता हूं उन लोगों की नैतिकता है तो इस्तीफा दे दो भाई।
जदयू के प्रदेश अध्यक्ष तो कहते हैं कि हम उपेंद्र कुशवाहा की बात का नोटिस ही नहीं लेते हैं। नीरज कुमार मुख्य प्रवक्ता हैं, वो कहते हैं वो पार्टी नहीं गैंग चलाते हैं चार लोगों का।
नीरज कुमार की क्षमता नहीं है, नीरज कुमार अपने क्षमता में रहकर और दायरे में रहकर बात करे। उपेंद्र कुशवाहा पर नीरज कुमार की हैसियत नहीं है कि कोई कमेंट कर सके। नीरज कुमार जैसे लोग नीरज आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा के पिछलगू बनकर आते हैं। नीरज कुमार क्या है पूरा बिहार जानता है। नीरज कुमार की वो औकात नहीं है कि उपेंद्र कुशवाहा पर कोई कमेंट कर दे। और ये जदयू के प्रदेश के बारे में कहते हैं, उपेंद्र <laughs> उपेंद्र कुशवाहा के पिछलगू बनकर काम करने वाले लोग हैं।
जी जी, उपेंद्र कुशवाहा
इन लोगों पर क्या कमेंट हम लोग करें? इन लोगों पर कोई कमेंट है जी? पेट पोस रहे हैं लोग, पेट पोस कर जनता दल में पेट पोस रहे हैं और काम कर रहे हैं।
प्रदेश अध्यक्ष हैं पार्टी के, कहते हैं हम आपके आप...
क्या हो गया? राजद का एजेंट है, राजद का एजेंट है और जदयू को मटियामेट कर दिया।
अच्छा,
राजद का एजेंट बनकर जदयू का प्रदेश अध्यक्ष काम कर रहे हैं।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। आगामी 2024 लोकसभा चुनाव से पहले बिहार में जातीय गणना के आंकड़े सार्वजनिक कर दिए गए हैं। जदयू और राजद इस आंकड़े को लेकर अपनी पीठ थपथपा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष की पार्टियां इस पर सवालिया निशान भी खड़ा कर रही है। राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा को भी इन आंकड़ों पर भरोसा नहीं है। चिराग पासवान ने भी सवाल उठाया है कि कुछ राजनीतिक लाभ के लिए कई वर्गों को अधिक दिखाया गया तो कुछ को कमतर करके आंका गया। हमारे साथ राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रखर प्रवक्ता रामपुकार सिन्हा हैं। सबसे पहले आपसे यही प्रतिक्रिया, भरोसा है या नहीं है?
बिल्कुल भरोसा नहीं है। और ये जातीय गणना जो हुआ है बिल्कुल थोड़ी भी पारदर्शिता नहीं है इसमें।
मैं स्वयं, हमसे किसी ने नहीं पूछा कि राम पुकार सिन्हा जी आप किस जाति से आते हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी से भी नहीं पूछा कि आप किस जाति से, गणना करने को कोई आया ही नहीं।
हम्म।
इस पर पूरी संदेह है और इसमें एक के जाति विशेष को आगे करके इसको पूरा जातीय गणना को फोकस किया गया
कौन सी जाति को आगे किया गया और कौन सी जाति को पीछे कर दिया गया?
है। देखिए, जाति को आगे करना पूरी लोग जान रही है।
हम्म।
आप, मैं बता देना चाहता हूं कि जितनी भी छोटी छोटी जातियां, छोटी छोटी समूह की जातियां हैं, उन तमाम आंकड़े को एक जाति विशेष में करके आगे तक दिखा दिया गया और एक जाति को टारगेट करके पीछे रख दिया गया। मैं आज भी दावे के साथ कहता हूं कि अगर थोड़ी भी पारदर्शिता है बिहार सरकार के मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी को और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव को, तो आप सार्वजनिक कर दीजिए इस रिपोर्ट को, इस गणना के रिपोर्ट को, और वोटर लिस्ट की तरह पूरे पंचायत में भिजवा दीजिए।
हम्म।
पूरे पंचायत में, पंचायत भवन में बैठे, ग्राम पंचायत सरकार होता है पंचायत भवन का, उसमें सब लोग देख ले कि वाकई में किस जाति को कितना कहाँ कहाँ लिखा गया है। इससे पूरी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
तो आप लोग को मतलब थोड़ा भी भरोसा नहीं है कि सरकार ने जो काम करवाया है, जो सर्वे कराया है, विश्वसनीय है। थोड़ा बहुत अप एंड डाउन तो होगा, लेकिन आप तो कह रहे हैं कि किसी को बहुत ऊपर कर दिया गया, किसी को बहुत नीचे कर दिया गया।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो संदेह का दायरा बिल्कुल उपज होता है कि हम लोग जैसे लोग चंपारण जिला के हम लोग निवासी हैं, बिहार की राजनीति में हम लोग सक्रिय रहते हैं, हम लोग जैसे लोगों से भी नहीं पूछा गया कि आप किस जाति के लोग हैं।
हाँ? हम्म। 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 अच्छा।
हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी से नहीं पूछा गया कि हम लोग पूरे बिहार से लोग समझ रहे हैं कि भाई गणना कैसे किया, ये बैठकर। और एक हमको लगता है कि आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी का जो चरवाहा विद्यालय है, और चरवाहा विद्यालय से ये जातीय गणना का पूरा रिपोर्ट तैयार हुआ है।
हम्म। अच्छा।
अब बुझ लीजिए कि क्या हुआ है।
दिक्कत कहाँ है आपकी, ये बताइए, दिक्कत कहाँ है?
दिक्कत दिक्कत तो यही है,
ये ये दिक्कत तो नहीं है कि कहाँ आप लोग सोच रहे थे कि सात आठ परसेंट हम लोग रहेंगे कुशवाहा समाज और चार परसेंट पे आ गए।
कुशवाहा समाज को तो इसमें एक टारगेट ही किया गया है।
अच्छा।
आपको मैं स्पष्ट बता देना चाहता हूं, इसमें कुशवाहा समाज को टारगेट किया गया है।
हम्म। हम्म।
और नीतीश जी और तेजस्वी जी, अगर आपको थोड़ा भी अगर अपने किए हुए कार्यों पर भरोसा है तो इसको आप सार्वजनिक तो करवा दीजिए।
हम्म।
हम लोग यही मांग कर लेते हैं कि हम लोग एक पंचायत वाइज पता लग जाएगा कि कौन किस जाति में कहां किस तरह का घोटाला हुआ है। और मैं आपको आज आपके चैनल के माध्यम से, Live Bihar के माध्यम से मैं आज भी दावे के साथ कर सकता हूं कि चारा घोटाला से बड़ा घोटाला ये है जातीय गणना घोटाला।
हम्म। हम्म। अच्छा,
चारा घोटाला से बड़ा जातीय गणना घोटाला, जातीय गणना घोटाला
ये किसने किया है? नीतीश कुमार पे आप आरोप लगा रहे हैं, मुख्यमंत्री कौन है?
तेजस्वी प्रसाद यादव ने किया। तेजस्वी प्रसाद यादव, देखिए यहां मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से एक सुपर मुख्यमंत्री है।
अच्छा।
सुपर मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री को रिमोट कंट्रोल करते हैं।
हम्म।
आप समझ गए कि सुपर बिहार का सुपर मुख्यमंत्री कौन है, जिसके यहाँ नीतीश जी दिन भर में दो बार दरबारी लगाते हैं। अब ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, आप मीडिया के लोग हैं, आप यूं ही कयास लगा सकते हैं कि आज बिहार में क्या हो रहा है। कहने की कोई इसमें अतिशयोक्ति नहीं है कि आज बिहार किस ओर जा रहा है।
ये तो जाति की राजनीति बिहार में तो पहले भी थी, अब जातीय आंकड़े के बाद ये और उबाल मारेगी। लेकिन ऐसा लग रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा जी का जो सपना था वो जातीय आंकड़े के बाहर आने के बाद शायद थोड़ा डगमगाते दिखाई दे।
कहीं नहीं, उपेंद्र कुशवाहा बिहार के गांधी, लोहिया, अंबेडकर, जयप्रकाश, कर्पूरी ठाकुर, जगदेव प्रसाद के पश्चिमों पर चलने वाले वो राजनेता है जिन्होंने समता, सादगी और स्वावलंबन पर अपना राजनीति किए हुए हैं।
हम्म।
राजनीति वो कोई विरासत से उनको नहीं मिला है, अपनी संघर्ष, जिस प्रकार जननायक कर्पूरी ठाकुर अपनी संघर्ष को करके बिहार की राजनीति और देश की राजनीति पर फलक पर अपनी पहचान बनाए, उसी प्रकार आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी, राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष, भारत सरकार के पूर्व मंत्री, जिन्होंने चारों सदनों को देखा, वे अपनी पहचान बनाए हैं और डगमगाने की कोई जरूरत नहीं है। जातीय गणना में बहुत छोटी छोटी जातियों का घोटाला करके एक जाति विशेष को ज़्यादा फोकस कर दिया गया।
नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं, अब आगे कौन मुख्यमंत्री का इसका कोई पता नहीं। उपेंद्र कुशवाहा जी मुख्यमंत्री के उम्मीदवार थे, लेकिन अब आठ परसेंट सोच रहे थे, चार परसेंट पे आ गए। इनसे ज़्यादा तो पासवान समुदाय, दुसाध समाज और रविदास समाज है। तो अब लगता है कि सीएम का जो सपना था शायद टूट गया, इसलिए अब RLJD के अंदर थोड़ा खलबली है जब से आंकड़ा सार्वजनिक।
कहीं खलबली नहीं है। डेढ़ परसेंट और दो परसेंट के लोग सीएम बन सकते हैं। देखिए, सीएम बनना कोई जातिगत सर्वे के आधार पर नहीं होता है। सीएम बनना अपनी एबिलिटी, अपनी ताकत, अपनी क्षमता के आधार पर होता है।
जैसे नीतीश कुमार में है,
बिल्कुल, आप तो देखे हैं, सीएम का एक ब्रांड होता है, चेहरा होता है। और बिहार की राजनीति में लालू प्रसाद यादव थे और नीतीश कुमार के बाद बिहार में उपेंद्र कुशवाहा एक चेहरा है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
सम्राट चौधरी नहीं है।
देखिए, सब लोग अपने अपने पार्टी के चेहरा है, मैं किसी के ऊपर क्यों एक करूं, लेकिन सीएम का अभी चुनाव नहीं है। अभी चुनाव देश में प्रधानमंत्री का है और भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी को हम लोग बिहार के 40 के 40 लोकसभा सीटों पर पूर्ण बहुमत के साथ एनडीए गठबंधन को जिताने का लक्ष्य हम लोगों ने रखा है।
जैसे राजद का एमवाई समीकरण था, आंकड़ा भी एमवाई समीकरण के पक्ष में थोड़ा ज्यादा है, उससे आप लोगों की चिंता तो नहीं बढ़ गई?
अरे वो सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। क्या हुआ है, हम क्या हम कह रहे हैं ना, बिहार सरकार से मांग करते हैं और हमारी पार्टी मांग करती है कि आप इस जातीय गणना को सार्वजनिक कर दीजिए।
तो कैसे होगा? हम्म,
जातीय गणना को वोटर लिस्ट की तरह किस जाति का कौन लोग है, जैसे मैं राम पुकार सिन्हा, मैं कुशवाहा जाति में हूँ कि नहीं हूँ, आप जरा प-, मेरे पंचायत में घोड़ा बिहार राज्य के पूर्वी चंपारण जिले के घोड़ासहन प्रखंड अंतर्गत कवैया पंचायत में आप सार्वजनिक करवा दीजिए, हम लोग देख लेंगे।
हम्म।
उसी तरह पूरा बिहार का आंकड़ा दूध का दूध का पानी का पानी हो जाएगा।
तो सर्वदलीय बैठक हुई बीते दिन, मुख्यमंत्री जी के सचिवालय के संवाद कक्ष में। बाद में उन्होंने ये कहा है कि डेढ़ महीने के अंदर ही सब कुछ और भी आंकड़े सार्वजनिक किए जाएंगे।
हाँ बिल्कुल अच्छा है अगर माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को अगर अगर आर्थिक और जातीय गणना अगर सार्वजनिक कर दे तो बहुत अच्छा होगा, सबको पारदर्शिता दिखाई पड़ जाएगी, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
आर्थिक आधार वाले, लेकिन अभी आप लोगों को जो आंकड़ा प्रस्तुत किया गया है उस पर भरोसा नहीं है।
कैसे भरोसा होगा भाई साहब, भरोसा कैसे होगा कि नहीं भरोसा हो सकता है जब तक उसको पारदर्शिता नहीं कर सकते हैं।
क्या क्यों नहीं होगा? हम्म
आप 1931 का गणना को देखिए, 1931 के बाद 2014 के गणना को देखिए, 11 के गणना को देखिए, फिर 2023 के गणना को देखिए, कहाँ का कहाँ डिफर आ रहा है भाई, इतना थोड़े है ये, ये चल।
हम्म ग्यारह के क्या है? 1931 में आप लोगों की आबादी क्या थी, अभी की आबादी क्या है?
अब इसको मैं जितना बोलूंगा ना तो बहुत लोगों को मिर्ची लग जाएगी।
हम्म
आज जनता दल यू में बहुत कुशवाहा समाज के नेता लोग बैठे हुए हैं, नैतिकता है तो इस तरह की प्रक्रिया हो रही है।
हम्म हम्म
अगर उन लोगों को थोड़ा भी नैतिकता है, जनता दल यू और राजद के नेताओं में जो कुशवाहा समाज के हैं, मैं दावे के साथ कहता हूं उन लोगों की नैतिकता है तो इस्तीफा दे दो भाई। इस तरह पेट पोसने से राजनीति में काम नहीं चलता है, राजनीति संघर्ष के लिए होता है।
नहीं तो लेकिन जदयू के प्रदेश अध्यक्ष तो कहते हैं कि हम उपेंद्र कुशवाहा की बात का नोटिस ही नहीं लेते हैं। नीरज कुमार मुख्य प्रवक्ता हैं, वो कहते हैं वो पार्टी नहीं गैंग चलाते हैं चार लोगों का।
नीरज कुमार की क्षमता नहीं है, नीरज कुमार अपने क्षमता में रहकर और दायरे में रहकर बात करे। उपेंद्र कुशवाहा पर नीरज कुमार की हैसियत नहीं है कि कोई कमेंट कर सके। नीरज कुमार जैसे लोग नीरज आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा के पिछलगू बनकर आते हैं। नीरज कुमार क्या है पूरा बिहार जानता है। नीरज कुमार की वो औकात नहीं है कि उपेंद्र कुशवाहा पर कोई कमेंट कर दे। और ये जदयू के प्रदेश के बारे में कहते हैं, उपेंद्र <laughs> उपेंद्र कुशवाहा के पिछलगू बनकर काम करने वाले लोग हैं, इन लोगों पर क्या कमेंट हम लोग करें?
जी जी उपेंद्र कुशवाहा
इन लोगों पर कोई कमेंट है जी? पेट पोस रहे हैं लोग, पेट पोस कर जनता दल में पेट पोस रहे हैं और काम कर रहे हैं।
प्रदेश अध्यक्ष हैं पार्टी के, कहते हैं हम आपके आप
क्या हो गया? राजद का एजेंट है, राजद का एजेंट है और जदयू को मटियामेट कर दिया।
अच्छा,
राजद का एजेंट बनकर जदयू का प्रदेश अध्यक्ष काम कर रहे हैं।
वो तो आप लोग राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए भी कहते हैं।
दो अब अब कहीं छुपा हुआ है जी। नीतीश कुमार को ये लोग मटियामेट कर दिया और जनता दल यू की बखिया उधेड़ दी इन लोगों ने, ऐसी बात हो गई है। और ये ये लोग क्या उपेंद्र कुशवाहा पर बोलेंगे? उपेंद्र कुशवाहा पर बोलने की इन लोगों की पहले हैसियत होनी चाहिए। उपेंद्र कुशवाहा वाकई में विद्वान राजनेता है और वो जिस पथ पर चल रहे हैं उस पथ पर जननायक कर, बिहार की राजनीति में कर्पूरी ठाकुर के बाद समता, सादगी और स्वावलंबन पर जीने वाले उपेंद्र कुशवाहा जी हैं।
तो आप जो जातीय आंकड़े सार्वजनिक हुए हैं उस पर तो आपको भरोसा नहीं है, केवल कुशवाहा समाज के आंकड़े पर भरोसा नहीं है या और भी जो जातियों?
बिल्कुल नहीं, और भी और भी और भी बहुत छोटी छोटी जातियां हैं, चंद्रवंशी है, बीन है, मलाह है, नुनिया है, धानुक है, कुर्मी, बहुत सारे लोग हैं।
हम्म हम्म
आपको मैं बतला रहा हूं, अगर एक अगर गणना सही से हो जाए तो इसमें बहुत बड़ा घोटाला का पर्दाफाश होगा।
अच्छा।
और ये तो वक्त आएगा, अगर नीतीश कुमार जी और तेजस्वी प्रसाद यादव जी बिहार के मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री हैं, तो आप इसको, हम लोग यही डिमांड करते हैं कि इस गणना को पंचायत वाइज सार्वजनिक करवा दीजिए।
इसके
ये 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 पूरा घोटाला का पर्दाफाश हो जाएगा।
एक और आखिरी सवाल आपसे, बीजेपी कह रही है कि अगर आंकड़े इतने विश्वसनीय हैं, सटीक हैं और अति पिछड़े की आबादी छत्तीस प्रतिशत है तो कुर्सी भी छोड़ दीजिए उनके लिए। आप क्या कहेंगे?
देखिए, सवाल तो बहुत अच्छा है, कहीं कोई दो मत नहीं है, लेकिन ये लोग करे तो कुर्सी के मोह में बैठे हुए लोग सत्ता में सिर्फ मलाई चापने के लिए लोग बैठे हुए हैं और जनता के ज्वलंत मुद्दों पर इन लोगों का कोई समस्या का समाधान नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
आज बिहार किस ओर जा रहा है ये पूरी जनता देख रही है। जितना अपराध, हत्या, लूट, बलात्कार जितनी घटनाएं हो रही है बिहार में, ये देखने वाली बात है। और जहाँ तक के अति पिछड़ों की सवाल की बात है, तो वाकई में इन लोगों के पास थोड़ा भी अगर है तो कोई ऐसा चेहरा दिखाकर बैठा दे कुर्सी पर।
अच्छा, अब जब से आंकड़े सार्वजनिक हुए हैं, बड़े बड़े नेताओं के मुंह से निकल रहा है कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी।
जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, ये निकल रही है नारा।
हम्म निकाल
और ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी भी बोलते थे, देश के प्रख्यात समाजवादी चिंतक राम मनोहर लोहिया जी कहते थे कि जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
हम्म हम्म हम्म
वाकई में सबको उस आधार पर उचित प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए।
हम्म
आज तक बिहार की राजनीति में सिर्फ जातियों को ठगने का काम किया गया और जातियों को ठग ठग कर अपने सत्ता में कैसे बैठे, हमारा परिवार कैसे बैठे, हम कैसे बैठे, यही राजनीति हुआ है इधर कुछ दिनों में।
हम्म।
तो बिहार की जनता अब जागरूक है, नौजवान में जागरूकता आई है और आने वाले समय में बिहार में क्रांतिकारी परिवर्तन होगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रखर प्रवक्ता रामपुकार सिन्हा हमारे साथ जुड़े हुए थे, जो जातीय गणना के आंकड़े सार्वजनिक हुए हैं उस पर सवालिया निशान इनकी पार्टी के तरफ से खड़ा किया गया है और आंकड़ों पर भरोसा नहीं है। अगर इतने सटीक और विश्वसनीय आंकड़े हैं तो पंचायत वार क्यों नहीं आखिरकार सरकार इन आंकड़ों को जारी कर दे रही है। लेकिन कई पार्टी के नेताओं ने इस पर सवाल खड़े किए हैं, कई आम लोगों ने भी ये बात कही है कि उनसे भी आकर उनकी जाति नहीं पूछी गई है। ऐसे में ये आंकड़े कितने विश्वसनीय हैं, कितने सटीक हैं, ये तो वक्त बताएगा। मामला सुप्रीम कोर्ट में भी है, लेकिन बहुत से समाज के लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि आंकड़ों के साथ छेड़छाड़ हुआ है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
जी नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।